गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हमारा टॉपिक रहेगा limbs what are limbs limbs में मैंने बताया था आपको परसों ही दो टाइप के होते हैं, एक फोर लिम्ब एक हिंड लिम्ब जो फोर लिम्ब होता है, वो हमारे आर्म्स को बोलते हैं और हिंड लिम्ब हमारी लेग्स को बोलते हैं। जो इधर देखिए बच्चों, ये डायग्राम आपका गिवन है, इसमें फोर लिम्ब का एग्जांपल दे रखा है यहाँ पर फोर लिम्ब जो एक जो अपर बोन्स होती है फोर लिम्ब की, इसे ह्यूमर बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं? ह्यूमर बोलते हैं। The upper arm has one bone is called femur इस, इसको हम बोलेंगे फ्यूमर बोलेंगे। और जो दो lower arm has two bones जो इसके नीचे वाली आर्म्स हैं, इसमें दो बोन्स हैं, इनको हम उल्ना और हम इसको रेडियस बोलेंगे। उल्ना और रेडियस टू टाइप की बोन्स हैं जो लोअर पार्ट ऑफ़ आर्म के अंदर होती हैं। और यहाँ जो रिस्ट है ना, बेटा रिस्ट में और हैंड्स में छोटी छोटी बोन्स होती हैं ये ये मल्टीपल बोन्स होती हैं। तो इसे हम कहेंगे फोर लिम्स, यानी कि जो हमारी बाजू वाली एरिया है ना, जो हमारी आर्म वाला है, अभी हम उसे फोर लिम्स कहेंगे। और फोर लिम्स में कई टाइप की बोन्स हैं, जैसे ह्यूमरस बोन मैंने बोला, रेडियस और उल्ना इसकी दो टाइप की अलग से फिर से लोअर जो है फोर लिम्स के अंदर आती हैं, और जो रिस्ट और हैंड है उसमें छोटी छोटी बोन्स होती हैं छोटी छोटी बोन्स होती हैं जो रिस्ट में रहती हैं और जो हैंड्स में रहती हैं। ऐसे ही यहाँ देखिए डायग्राम दे रखा है आपका हिंड लिम्स के अंदर। हिंड लिम्ब क्या है? हिंड लिम्ब जो हम जो आ, बताया अभी लेग्स में जो हमारी मसल्स होती हैं या बोन्स होती हैं, हम उन्हें हिंड लिम्स कहते हैं, जो लेग वाला पोर्शन है हमारा। और अगर आपको बच्चों पता होना चाहिए, जो लेग्स का ऊपर वाला ये पेल्विक ग्रिडल है हमारा, और जो ये ऊपर वाला पोर्शन है ना सबसे ऊपर, इसके अंदर हमारी लॉन्गेस्ट बोन होती है, उसको हम फ्यूमर बोन कहते हैं। क्या कहते हैं हम उसे? फ्यूमर बोन। ये हमारी सबसे लॉन्गेस्ट बोन होती है। और ऐसे ही इसमें भी दो बोन्स और अलग से होती है जो लोअर लिम्स में होती है। ये टू टाइप की बोन है। जो पहली जो है इसे तो टिबिया कहते हैं और इसे फैबुला कहते हैं, यानी ये टिबिया है, ये फैबुला है। ऐसे ही ये टू टाइप की बोन होती है। और ऐसे ही जैसे रिस्ट और हैंड में थी ना छोटी छोटी बोन्स, ऐसे ही एंकल और फुट में भी स्मॉल स्मॉल बोन्स होती हैं। तो सबसे लॉन्गेस्ट हमारी बोन कौन सी हुई? That is femur bone. सबसे लॉन्गेस्ट बोन होती है फ्यूमर बोन होती है। अब हम आगे नेक्स्ट पढ़ते हैं बेटा, द लॉन्गेस्ट बोन अभी मैंने बताया फ्यूमर बोन थी। और ग्रिडल क्या होते हैं? ग्रिडल ग्रिडल टू टाइप्स के होते हैं बेटा। एक तो होते हैं पेक्टोरल ग्रिडल और होते हैं पेल्विक ग्रिडल। जो पेक्टोरल ग्रिडल है ना वो शोल्डर में रहते हैं, जो शोल्डर के अंदर होते हैं, और जो पेल्विक ग्रिडल है वो उसे हिप ग्रिडल भी बोलते हैं। और इसके अंदर जो arms are attach to the pectoral girdle, जो आर्म्स है वो पेक्टोरल ग्रिडल में अटैच होती हैं, और ऐसे ही जो लेग्स हैं और वो किससे अटैच होते हैं, वो भी पेल्विक ग्रिडल या हिप ग्रिडल से अटैच होती हैं। तो ग्रिडल क्या काम करता है? ग्रिडल एक स्ट्रक्चर ऑफ बोन है जो हमारी जो लोअर पार्ट जो यानी कि लेग्स की बात करें तो उसमें हम, हमारा पेल्विक ग्रिडल रहता है। अगर हम शोल्डर्स की बात करें या आर्म्स की बात करें तो हमारा पेक्टोरल ग्रिडल रहता है, इसे हम शोल्डर ग्रिडल भी कहते हैं और पेल्विक ग्रिडल को हम हिप ग्रिडल भी कहते हैं। The hind limbs और legs are attach to the pelvic girdle, अभी बताया जो हिंड लिम्स हैं या लेग्स हैं वो हमारे पेल्विक ग्रिडल से अटैच होती हैं और ये क्या करते हैं, किडनी, किडनी और यूरिनरी ब्लैडर को प्रोटेक्ट करती हैं। ये पेल्विक ग्रिडल जो है हमारा किडनी, जो यहाँ, यहाँ यूरेथ्रा वगैरह किडनी वगैरह हमारा इधर से है ना, तो यहाँ इसे प्रोटेक्ट करके रखते हैं। मतलब ये हमारा जो किडनी और यूरिनरी ब्लैडर वाला पार्ट है ना, नीचे वाला पार्ट है हमारा जो, उसमें हेल्प करती है। देखो ये नीचे पार्ट है, यहाँ लेग्स हैं और यहाँ ऊपर हमारा धड़ है, तो ये, ये, ये बीच वाला पार्ट है, इसे हम क्या बोलते हैं, पेल्विक ग्रिडल बोलते हैं। नेक्स्ट है बच्चों, नेक्स्ट है हमारा जॉइंट। अब जॉइंट क्या होता है, अब नाम से ही पता चल रहा है जोड़, जॉइंट का मतलब होता है जोड़। जहाँ पर दो बोन्स आपस में जुड़ती हैं उसे हम जॉइंट बोलते हैं। अब वो दो बोन्स जुड़ किससे रही हैं, हम ऐसे कह सकते हैं the place where two bones joint together is called joint. और ये किससे जुड़े हैं, ये एक लिगामेंट से जुड़ रही हैं, जो एक ऐसा स्ट्रॉन्ग बैंड होता है, इनको, इनको आपस में जोड़े रखता है और ये हमारी मूवमेंट में भी हेल्प करता है। ये ligament are strong but they can not let your bones move. Ligament are strong होते हैं बट कैन लेट, और उनको मूवमेंट को भी करने में हेल्प करता है। जैसे हर uh, हमारी बोन्स के साथ जो जॉइंट्स हैं उसमें हमारे लिगामेंट अटैच होते हैं। अब कितने टाइप के लिगामेंट हैं, दो टाइप के जॉइंट्स हैं, सॉरी, इमूवेबल मूवेबल। नाम से पता चल रहा है इमूवेबल जो मूव नहीं कर सकते और मूवेबल जो मूव कर सकते हैं, दो टाइप के हैं। अब अगर हम बात करें कि इमूवेबल, इमूवेबल, इमूवेबल जॉइंट, अब इमूवेबल जॉइंट्स में कौन-कौन से आएंगे जॉइंट्स, जैसे एग्जाम्पल लेते हैं हम इसका, जो मूव नहीं कर सकते वो इमूवेबल हैं। जैसे अभी बताया मैंने पेल्विक ग्रिडल का एग्जाम्पल दिया मैंने, स्कल, स्कल को मूव नहीं कर सकते, जो हमारा ऊपर वाला हिस्सा स्कल है ना, हम उसको मूव नहीं कर सकते, तो इसके एग्जाम्पल रहेंगे स्कल और पेल्विक। मूवेबल जॉइंट्स कौन से होते हैं? मूवेबल जॉइंट्स वो जॉइंट्स होते हैं बेटा जो मूव कर सकते हैं, जिनसे हम मूवमेंट शो कर सकते हैं, यानी जो इधर से उधर घूम सकते हैं। जैसे हमारी लेग्स हैं, आर्म्स हैं, हिप्स हैं, शोल्डर हैं, तो ये कौन, इनमें जो जॉइंट है, नीज हैं, इसमें मूवेबल जॉइंट होते हैं। और ऑल मूवेबल जॉइंट सिमिलर, क्या सारे के सारे जो अभी मैंने बताया मूवेबल जॉइंट है सेम होते हैं? अभी देखते हैं। देखो नेक को हम हर डायरेक्शन में घुमा सकते हैं, उसमें भी जॉइंट है, घुमा सकते हैं कि नहीं घुमा सकते? मगर मैं आपके नी को कहूँ, अपने गोडे को कहूँ, मूवेबल जॉइंट है कि नहीं है?
आपने देखा होगा कि हमारी जो नेक है it can move in all direction but आपका जो नी है, घुटना है, वो सभी डायरेक्शन में ऐसे चारों तरफ आराम से नहीं घूम सकता जितनी आसानी से चारों तरफ नेक घूम सकती है। क्यों? दोनों में हमारे लिगामेंट है, दोनों ही हमारे जॉइंट है, बट इसमें क्या डिफरेंस है? इसलिए मूवेबल जॉइंट भी कई प्रकार के होते हैं, कई टाइप्स के होते हैं। पहला है हिंज जॉइंट, दूसरा है ball and socket joint, third है हमारा पाइवोट जॉइंट और चौथा है हमारा ग्लाइडिंग जॉइंट। ध्यान से सुनना बेटा, types of muscle, type of movable joint भी फोर टाइप्स के होते हैं, hinge joint, ball and socket joint, pivot joint, gliding joint. अब बात करते हैं हम हिंज जॉइंट की। हिंज जॉइंट कौन से हैं? अभी हिंग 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 कहाँ लगे होते हैं आपको? अगर आप अपना घर का दरवाज़ा देखो, कोई भी दरवाज़ा, डोर जो हमारे कमरों से जुड़े होते हैं, उसके अंदर बीच बीच में ना हिंग्स लगे होते हैं, वो एक ही डायरेक्शन में उसको खोलने में हेल्प करते हैं। अब जहाँ हमारा दरवाज़ा एक ही डायरेक्शन में खोलते हैं, अगर हम दरवाजे को ऐसे खोलते हैं तो हम वापस तो नहीं खोल सकते ना, उल्टी पुश कर सकते हैं या पुल कर सकते हैं, दो ही ऑप्शन है हमारे पास, उनमें से एक ही कर सकते हैं। तो उसे वो वो किसका एग्जाम्पल है? वो हिंज जॉइंट का एग्जाम्पल है। अब इसके एग्जाम्पल कौन से रहेंगे बेटा? नी और एल्बो। नी और एल्बो। एल्बो को हम एक ही डायरेक्शन में घुमा सकते हैं, ये देखो पीछे तो नहीं कर सकते ना, देखो ये ये मैं यहाँ ऐसे कर सकती हूँ बस इसको, है ना, अपनी एल्बो को, ओ सॉरी, अपनी एल्बो को ऐसे ही कर सकती हूँ, दिख रहा है यहाँ से, मैं उल्टी साइड नहीं कर सकती। तो इसके एग्जाम्पल क्या रहेंगे? नी और एल्बो रहेंगे हिंज जॉइंट के एग्जाम्पल। नेक्स्ट है हमारा ball and socket joint. Ball and socket joint. अब बॉल और सॉकेट जॉइंट कौन कौन से कौन से जॉइंट है? जो हमारी, अब उसके अंदर दो बोन्स के अंदर दो बोन्स इसके लिए ज़रूरी हैं, एक एक है बॉल की तरह और एक है सॉकेट की तरह। जैसे ये देखो, ये एक बॉल है, मेरा हाथ दिख रहा होगा सबको, और ये एक सॉकेट है। अब ये मूव करती है। अब इसका एग्जाम्पल, सबसे अच्छा एग्जाम्पल इसका है हमारे शोल्डर की। शोल्डर हमारा ये जो ऊपर वाला पार्ट होता है ना, देख आप देख सकते हो ये वाला शोल्डर वाला पार्ट है हमारा। ये जो हमारा है ये हमारी बॉल है और बीच में जो हमारा हैंड, बीच की जो बोन आ रही है वो हमारी सॉकेट है। वो इसको इजीली मूव करने में हेल्प करती है। हमारा जो बॉल तो मूव नहीं कर रही, मगर हमारा ये जो बीच में बोन है ये आराम से मूव कर रही है। ये सबसे एग्जाम्पल अच्छा बॉल एंड सॉकेट हमारी शोल्डर का है। और ये देखो shoulder joint ball and socket के हैं। ऐसे ही हिप जॉइंट भी है इसका एग्जाम्पल, हिप हिप जॉइंट भी हमारा बॉल एंड सॉकेट का है एग्जाम्पल। क्लियर हो गया बेटा? बॉल एंड सॉकेट नाम से ही पता चल रहा है और इसका मेन एग्जाम्पल रहेगा शोल्डर जॉइंट और हिप जॉइंट। नेक्स्ट में हम पढ़ेंगे बेटा पाइवोट जॉइंट। पाइवोट जॉइंट क्या होते हैं? ये ये जो जॉइंट है ये कहाँ पाए जाते हैं, कहाँ मिलते हैं, कहाँ हम देखते हैं इसको? फर्स्ट और सेकंड वर्टिब्रा बैकबोन। मैंने आपको यहाँ पर वर्टिब्रा कराई थी, अगर याद हो तो ये मैंने कराया था वर्टिब्रल, वर्ट, एक मिनट, एक मिनट मैं दिखाती हूँ आपको। यहाँ मैंने आपको ये वर्टिब्रल कराई थी, है ना। इसके जो शुरू में फर्स्ट और सेकंड पार्ट में जहाँ ये जो हमारे फर्स्ट और सेकंड वर्टिब्रा है उसके अंदर बैकबोन में पाइवोट जॉइंट होते हैं। और वो क्या करते हैं, स्कल को, स्कल मतलब हमारी जो ऊपर वाला हिस्सा है, खोपड़ी जिसे हम बोलते हैं, उससे यहाँ इसे अटैच करते हैं। और ये फर्स्ट और सेकंड वर्टिब्रा होती है जो अटैच करती है और ये मूव करने में हेल्प करती है स्कल को। The skull is connected to the first और two vertebra of the vertebral column with the pivot joint. और ये किससे, ये अब किससे जुड़ी होती है, ये देखो ये किससे जुड़ी होती है, ये पाइवोट जॉइंट से जुड़ी होती है। अगर आपसे पूछा जाए कि स्कल जो है हमारा रीढ़ की हड्डी में या हमारी वर्टिब्रा में किससे जुड़ा होता है, स्टार्टिंग की जो पहली और दो वर्टिब्रा है ना, वो किससे जोड़ती है, कौन सा जॉइंट वहाँ लगा होता है, वहाँ पाइवोट जॉइंट लगा होता है। और ये हेल्प करती है हाँ हमारे जो स्कल को मूव करने में इधर से उधर, जैसे हम गर्दन को इधर से उधर घुमा सकते हैं ना आराम से, तो ये पाइवोट जॉइंट की हेल्प से मूव कर सकती है। और नेक्स्ट है हमारा ग्लाइडिंग जॉइंट, ग्लाइडिंग, ग्लाइड कर रहे हैं, है ना, ग्लाइडिंग जॉइंट। अब ये भी, ये टू टाइप के जॉइंट्स, ये इसमें भी रिस्ट और एंकल इसका सबसे एग्जाम्पल अच्छा है। रिस्ट क्या है ये, ठीक है, एंकल क्या है जो घुटने का पार्ट है या एंकल है, तो इसका एग्जाम्पल सबसे अच्छा रिस्ट और एंकल है। इसमें जो जॉइंट्स होते हैं वो ग्लाइडिंग जॉइंट्स होते हैं और ग्लाइडिंग मूवमेंट करते हैं, मतलब स्लाइडिंग टाइप में ऐसे मूवमेंट करवाते हैं वो जो ग्लाइडिंग टाइप में ग्लाइड्स करना। The movement allowed is a simple gliding back and forth और साइड वे। और कैसे ग्लाइड करते हैं, या तो वो पिछली तरफ घुमाते हैं या साइड में काम कर सकते हैं। और ये जॉइंट जो है वो वर्टिब्रा ऑफ द स्पाइन, तभी हमारी कमर जो है हम झुक सकते हैं। स्पाइन के पीछे होते हैं वर्टिब्रा में ग्लाइडिंग जॉइंट, और तभी तो हम अपनी बैक को, मतलब अपनी जो कमर है उसको झुका सकते हैं। हम अपनी कमर को झुका भी सकते हैं, हम अपनी कमर को बैकवर्ड भी ले सकते हैं। तो this allow to bend forward and backward और साइड वे, और साइड वे भी हम साइड पे भी अपनी कमर को हिला सकते हैं। तो वहाँ कौन से जॉइंट्स हैं, वहाँ ग्लाइडिंग जॉइंट हैं। यहाँ कुछ चेक पॉइंट्स भी दे रखे हैं बेटा। यहाँ पर चेक पॉइंट में ये देखा है we have 306 bones in our body, गलत है, इसका तो आंसर 206 आना चाहिए। और वो कह रहे हैं कि वर्टिब्रा कॉलम में 12 स्मॉल रिंग शेप्ड होती हैं बोन्स, नहीं 33 होती हैं, मैंने आपको बताया था पहले। और there are 24 pair of ribs, ये तो बिल्कुल गलत है, मैंने आपको बताया था 12 पेयर ऑफ रिब्स होते हैं, 12 पेयर ऑफ रिब्स हैं। जब हमने यहाँ रिब्स का एग्जाम्पल दिया था, आपको डायग्राम भी शो किया था, तो मैंने आपको बताया था यहाँ 12 पेयर ऑफ रिब्स होती हैं। ये देखो यहाँ पर गिवन है, ये 12 पेयर ऑफ रिब्स, यहाँ मैंने आपको रिब्स के बारे में जब डिस्कस किया था जब ऑनलाइन क्लास में, तो 12 पेयर ऑफ रिब्स आएगा। अभी बताया मैंने नी एंड एल्बो, जो नी और एल्बो है are formed of ball and socket joint. Knee और एल्बो अभी तो मैंने बताया हिंज जॉइंट, जैसे दरवाजे का एग्जाम्पल दिया था। जो टिबिया है सबसे लॉन्गेस्ट बोन होती है हमारी बॉडी में, गलत। मैंने अभी बताया फ्यूमर बोन होती है और ये फ्यूमर बोन हमारी हिंड लिम्स के अंदर होती है, ये फ्यूमर बोन देखो मैंने अभी इसका एग्जाम्पल बताया। तो यानी कि
ये वापसी हो।
नेक्स्ट है मसल्स। मसल्स क्या है? टू टाइप की मसल्स हैं, यहाँ मैंने अभी बताया, वॉलेंट्री मसल्स और इनवॉलेंट्री मसल्स। वॉलेंट्री मसल्स जो हमारी इच्छा के अनुसार चलते हैं हम उसे वॉलेंट्री मसल करते हैं, जो हमारी इच्छा के अनुसार नहीं चलते उसे हम इनवॉलेंट्री मसल्स कहते हैं। जैसे हमारी हार्ट की मसल्स इनवॉलेंट्री हैं क्योंकि हम हार्ट की मसल्स को रोक ही नहीं सकते, वो हार्ट बीट तो होती रहती है। और वॉलेंट्री मसल्स कौन सी होती हैं? जो हमारी इच्छा के अनुसार होती है, जैसे आ, हम अपनी आँखों को ब्लिंक भी, ये भी हमारी वॉलेंट्री मसल्स में नहीं आएगी, इनवॉलेंट्री मसल्स में आएगी। और यहाँ वॉलेंट्री मसल्स के एग्जांपल्स देंगे हम आपको, जैसे हम जंप, वॉक, स्विम, ये हम अपनी इच्छा से अनुसार करते हैं, मगर हमारा जो हार्ट बीट है वो हार्ट मसल्स हैं वो अपने आप ही वर्क करती रहती हैं, अगर हम चाहें ना करें तो भी करती रहेंगी, ठीक है। नेक्स्ट है इसी के अंदर मसल्स में स्ट्राइटेड मसल्स, स्मूथ मसल्स और कार्डियक मसल, इसकी थ्री पार्ट इसके मसल्स के हैं। जो स्ट्राइटेड मसल्स होती हैं वो स्केलेटन मसल्स भी कहते हैं, और जो स्मूथ मसल्स हैं वो किसके एग्जाम्पल हैं? रेस्पिरेटरी एंड सर्कुलेटरी सिस्टम के, ठीक है। जो स्ट्राइटेड मसल्स फाइबर हैं, ऑल वॉलेंट्री मसल्स किससे अटैच होती हैं? Attach to the bones, are made up of striated muscles. They have dark band running across the muscles. Dark colour के बैंड्स होते हैं जो मसल्स के अंदर होते हैं और इसे हम स्केलेटन मसल्स भी कहते हैं। अब इसी के अंदर स्मूथ मसल्स है, ये इनवॉलेंट्री मसल्स हैं, स्मूथ मसल्स को हम इनवॉलेंट्री मसल्स कहेंगे। और ये मसल्स में फाइबर ही हैं ये मसल्स, और which are long and narrow at the end, long और नैरो हैं स्मूथ। यहाँ बेटा इसका वो भी दे रखे हैं, देखो डायग्राम्स भी दे रखे हैं स्मूथ मसल्स के, लॉन्ग भी होते हैं मगर नैरो पतले हो जाते हैं साइडों पे आके। ये एग्जाम्पल है स्मूथ मसल्स की और ये स्ट्राइटेड मसल की और ये कार्डियक मसल का यहाँ पर डायग्राम है। ये डायग्राम आपको तीनों डायग्राम अपने नोटबुक में बनाने भी हैं बेटा, ठीक है। ये होमवर्क रहेगा आज का कि आपको नोटबुक में ये सारे डायग्राम बनाने हैं और मैं बैक एक्सरसाइज भी कराऊंगी, वो भी करनी है क्योंकि ट्यूसडे को फिर से हमारा टेस्ट होगा। अब है कार्डियक मसल्स। कार्डियक मसल्स हमारे हार्ट के मसल्स होते हैं, कार्डियक मसल्स फाइबर्स होते हैं इसके अंदर, और इनके अंदर बैंड होते हैं जो सिमिलर टू स्ट्राइटेड मसल्स की तरह ही होते हैं। और आपको ये बात पता होना चाहिए बेटा, ये भी स्मूथ मसल्स की तरह ही काम करते हैं, बट ये बिल्कुल बिना थके हमेशा काम में रहते हैं, क्योंकि इसका एग्जाम्पल है हमारा हार्ट की मसल्स। आपको पता होगा कार्डियक जो मसल्स हैं, fibres work whole life continuously without getting tired, कभी भी नहीं थकते। दिन रात जब हम सो भी रहे होते हैं या जाग भी रहे होते हैं तो हमारी कार्डियक मसल वर्किंग कंडीशन में होती हैं, वो थकती नहीं है, क्योंकि हमारी हार्ट बीट जो वर्क करती रहती है, पूरा टाइम हार्ट बीट वर्क करती है। तो इसलिए कार्डियक मसल्स का एग्जाम्पल है कि ये ये डायग्राम भी दे रखा है इसका, और हमारी हार्ट की जो मसल्स है वो कार्डियक मसल्स कहलाती है। नेक्स्ट है how muscle work. Muscles काम कैसे करती हैं? मसल कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होती रहती हैं।
ठीक है। व्हेन, uh, जब मसल सेल रिलैक्स होते हैं और कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, अभी बताया, it turns to its original shape. अगर रिलैक्स भी होते हैं फिर से वो अपनी ओरिजिनल शेप में आ जाती है। और ये ability of muscle cell to contract और relax causes movement in the body और body parts. Muscle works in pairs to cause movement. हमारी मसल्स जो है वो पेयर में काम करती है ताकि मूवमेंट हो सके। और हमारी मसल्स को हेल्दी रखने के लिए सबसे अच्छा तरीका क्या है? गुड एक्सरसाइज, अच्छे से रेगुलर एक्सरसाइज और गुड ईटिंग हैबिट्स, यानी बैलेंस डाइट खाएँ और एक्सरसाइज अच्छे से करें, वो हमारी मसल्स की एक इंपॉर्टेंट, उनको फ्रेश और स्वस्थ रखने का एक तरीका है। अब इसमें चेक पॉइंट में कुछ दे रखा है, यहाँ पर थ्री टाइप ऑफ, uh, मसल्स दे रखी हैं। अभी मैंने बताया वॉलेंट्री, इनवॉलेंट्री और कार्डियक मसल्स। यहाँ आ जाएगा कार्डियक, यहाँ कार्डियक मसल्स आएगा। और smooth muscles, uh, do not have bands, उनके बैंड्स नहीं होते हैं। उसके बाद मैं आपको बेटा बैक एक्सरसाइज कराने जा रही हूँ, ध्यान से देखना। Bones are held together at a joint by a tissue called, जो बोन्स है आपस में जो जॉइंट जो है बोन्स का इकट्ठा किससे जुड़ा होता है? लिगामेंट से। मैंने बताया था एक तरह के बैंड्स होते हैं ये, इनको मूव करने में हेल्प करते हैं बोन्स को, तो इन्हें हम लिगामेंट कहते हैं। Second, a fatty substance called dash present inside some bones. कुछ बोन्स के अंदर कुछ फैटी सब्सटेंस होता है, उसे हम कहते हैं बोन मैरो। क्या कहते हैं? Bone marrow. The cranium is made up of dash flat bones, eight flat bones. मैंने आपको कराया था स्कल के अंदर होती है, क्रेनियम होती है, और इसे स्कल हार्ड होलो केस में होती है ये स्कल के ना, तो हार्ड होलो केस भी बनाती है। तो क्रेनियम की कितनी बोन्स होती हैं उसमें? एट बोन्स होती हैं। Dash joint allow the rotating movement from side to side, pivot joint. ठीक है, कौन सी जॉइंट है जो, अ, रोटेटिंग मूवमेंट करता है side to side? Pivot joint. अभी मैंने अभी तुम्हें लास्ट में कराया था जो वही पाइवोट जॉइंट है। Striated muscles are also called, striated muscles को हम वॉलेंट्री मसल्स भी कहते हैं, स्ट्रेटेड मसल्स को। अब है which joint of the body help us perform the following function. कौन कौन से फंक्शन करता है ये जॉइंट, कौन कौन से जॉइंट मतलब इस, अ, में फंक्शन करते हैं? जैसे रनिंग, दौड़ना। अब दौड़ते हैं तो आप देखो हमारे कौन कौन से जॉइंट काम आ रहे हैं। सबसे पहले घुटना, जब हम ऊपर पैर उठाते हैं, एंकल हमारा और हिप जॉइंट, तो ये तीनों जॉइंट हमारी रनिंग में हेल्प करते हैं। बेंडिंग में मतलब झुकने में, अभी मैंने बताया था ग्लाइडिंग जॉइंट, अ, बैकबोन को झुकने में हेल्प करती है, बेंड करने में। जंपिंग करने में एंकल, नी और हिप तीनों जॉइंट हेल्प करते हैं। ठीक है, जंपिंग करने। स्विमिंग करने में शोल्डर, एल्बो, हिप और नी।
अब राइटिंग यानी कि लिखने में जब हम कुछ लिखते हैं, देखो हम लिखते हैं तो हमारी मसल्स कौन सी काम कर रही है, एक तो रिस्ट की कर रहे हैं जॉइंट काम और एक हमारी फिंगर्स के जॉइंट, एक रिस्ट के हमारे और एक हमारे फिंगर्स के जॉइंट काम कर रहे हैं। तो लिखते समय हमें रिस्ट और फिंगर जॉइंट हेल्प करते हैं। यहाँ टिक द करेक्ट आंसर है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number C, tick the correct answer. The number of bones in our skull is, कितने हैं बताओ, याद है तुम्हें? The number of bones in our skull में हमारे कितने नंबर ऑफ बोन्स हैं? हमारे 22 हैं। याद आया कि नहीं कितनी बोन्स हैं? Our nose and ears are made up of, जो हमारी नाक और ईयर, इनमें कोई भी बोन नहीं होती और ये किससे मिलके बनते हैं? ये कार्टिलेज से मिलके बनते हैं। कार्टिलेज एक मांस का हिस्सा होता है, उससे बनते हैं। अभी नाक पे हाथ लगाओ या ना कानों में हाथ लगाओ, कोई हड्डी नज़र नहीं आ रही है शुरू शुरू में, देखो यहाँ पर है ना, तो ये कार्टिलेज से मिलके बन रही हैं। Hinge joint is found in, अब हिंग जॉइंट किसमें होता है? शोल्डर, नी, हिप, रिस्ट, नहीं, नी में होता है। These muscles work under our control, जो हमारे कंट्रोल में काम करती हैं हमें, हम उसे वॉलेंट्री मसल्स कहते हैं। तो इसका आंसर आएगा voluntary muscles. So students, question A B C ये तीनों आपने करने हैं और आपका ट्यूसडे को इसका टेस्ट भी है बैक एक्सरसाइज का, और सारा चैप्टर कंप्लीट करना है। कार्डियक मसल्स और ये थ्री टाइप्स की स्ट्राइएटेड मसल्स, स्मूथ मसल्स, सब इसका डायग्राम बनाना है। Okay, bye bye, take care.